जर्शी गृष्ण दोस्तों आजम बनाने वाले हाई प्रोटीन रेज पीट रूट और सोया चंक्स टिकी के साथ हमस बनाएंगे तो इप बिल्कुल हिल्दी वर्जन का नाश्ता है तो चलिए फिर सबसे पहले ना हम टिकी बना लेते हैं प्लेट में हमें एक कप कदुकस किया हुआ बीट एड़ करना है एक कप किसा हुआ गाजर एड़ कर रही हूँ आधा कप सोया चंक्स को मैंने भिगो के रखा था फिर इसे मैंने हलका ग्रैंड करके लिया है दो बॉल और मैश किया हुआ आलू डालेंगे पाउ कप भिगोया हुआ पुहा एड़ कर रही हूँ दो बड़े चंक्स इसमें बेसन डालेंगे आधा बड़ा चंक्स हरी मिर्च और अधरकी पेस्ट एड़ करते हैं थोड़े से इसमें धनिय के पत्ते डालेंगे पाउ चंक्स हल्डी पाउडर आधा चंक्स धनिया पाउडर आधा चंक्स जीरा पाउडर एड़ करते हैं स्वादा नुसार नमक एड़ करेंगे तो बस इन सारी चिज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे क्यूंकि इसमें moisture content जादा है तो इसमें न हमें अलग से पानी मिलाने की आवशक्ता नहीं है तो इसे अच्छी तरह से combine करके डो जैसा मिश्रन तयार कर लेते हैं अब निमू के आ करके इतना मिश्रन लेके इन्हें अच्छे से gold shape देते हैं फिर इसे हमें अच्छी तरह से चप्टा करना है इसके बीच में काजू रखेंगे वैसे optional है तो इस तरह से मिश्रन के टिकिया तयार कर लेंगे चलिए इसे हम shallow fry करेंगे पैन को मैंने चूले पर रख दिया है इसमें तेल अड़ करते हैं बहुत ही कम से कम तेल का प्रयोग करके इसे हम सेखेंगे पैन अच्छे से गरम हो चुका है तो एक एक करके टिक्की को रख देते हैं इसमें धीमी आज पर रख कर दोनों तरफ से क्रिस्पी और हलका golden brown कलर नहीं आता है तब तक इसे हम shallow fry करेंगे अगर आप wet loss करना चाते हैं और कुछ healthy snack खाने का मन करता है तो बहुत ही अच्छा है option है अभी इन टिक्की को हम flip करते हैं और जो दूसरी side है उसे भी अच्छे से पकाएंगे दोनों तरफ से अच्छे से golden brown कलर आ चुका है देखे टिक्की जो है वो दोनों तरफ से अच्छे से पक चुकी है तो इसे plate में निकाल लेते हैं चलो अब इसकी साथ ना healthy dip बनाते हैं hummus सो mixi jar में हमें एक cup boil किया हुआ छोले आने की काबुली चने अड़ करना है दो बड़े चमच भुनी हुई सफे तील अड़ करेंगे थोड़ा सा नमक, निम्मू का रस डालेंगे लगबक एक बड़ा चमच इतना इसमें दो बड़े चमच extra virgin olive oil डालेंगे थोड़े से ice cubes अड़ करते हैं और बस इसे smooth होने तक blend करते हैं इसे पीश से वक थोड़ा सा पानी मिलाएं जिससे ये smooth paste बनकर तयार हो जाएं यहाँ पर हमस ready है प्लेट में हमस डालेंगे और हलकी हातों से इसे spread करते हैं फिर थोड़ा सा olive oil और हलकी सी लाल मिर्ट स्प्रिंकल करते हैं जो हमने टिकी बनाई है जिसे हम इसके अंदर रख देंगे तो एक complete high protein rich dish है उपर से हम थोड़े से धनिया चिर्केंगे और इसे enjoy करेंगे तो recipe आपको पसंद आई हो तो इसे ज़रूर try करके देखिएगा फिर मिलती हूँ और एक नई healthy recipe के साथ तब तक के लिए आप घर का खायेगा और अपना ख्यार रखे